नमस्कार दोस्तों, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। राजस्थान भूगोल के जो टॉप हंड्रेड क्वेश्चन है, यानी कि एक सौ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बार-बार राजस्थान के हर प्रतियोगिता परीक्षा में पूछी जाती है, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। भूगोल के सारे प्रश्न हैं। इसके बाद अगर आपको इतिहास, नृत्य से संबंधित भी चाहिए होगा तो नीचे डांस वाले वीडियो के लिए नीचे डांस कमेंट जरूर कर दें, तो डांस पे उप-, के ऊपर वीडियो बनाई जाएगी। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। राजस्थान राज्य का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है, आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भी गलत है, बी भी गलत है और डी भी गलत है, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस किलोमीटर जो है एरिया में राजस्थान फैला हुआ है। और राजस्थान की जो शेप है ना वो काइट की शेप में है। कौन से शेप में है? काइट में। काइट यानी कि जो है चतुर्भुज में फैला हुआ है। किस तरह से? विषम कोणीय चतुर्भुज में फैला हुआ है। हिंदी में अगर बात करूं तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान का क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो देखिए लूसेंट में आपको जो आंसर मिलेगा ना वो मिलेगा ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शनल की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन ये रॉन्ग है, शायद आंसर में जो है टाइपिंग मिस्टेक हुई है। इसका जो करेक्ट आंसर है लूसेंट के अगर आप अंदर में जो डिटेल्स में जो चीज़ें लिखी गई है वहाँ पे देखोगे तो वहाँ पे आपको आंसर मिलेगा दस दशमलव चार एक प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन बी क्या होगा आपका, बिल्कुल एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। बी के साथ आपको जाना था। चलिए बी को लॉक कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। नीचे आप लोगों को कमेंट करके भी बताना है कि सौ में से कितने जो है नंबर आपके आए हैं, बिल्कुल ईमानदारी से आप देखते जाना। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? तो देखिए राजस्थान भारत का सबसे ज़्यादा एरिया में फैला हुआ राज्य है, यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि राजस्थान जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का प्रथम स्थान रखने वाला राज्य है। ए के साथ आपको जाना था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। राजस्थान का पश्चिमतम देशांतर क्या है? आपको बताना है राजस्थान का पश्चिमतम देशांतर क्या है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 69 डिग्री और three minute east, three minute east, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप अपने जो स्कोर है उसको भी अपडेट करते रहिएगा। राजस्थान का आकार किस प्रकार का है? आपको बताना है राजस्थान का आकार किस प्रकार का है। मैंने पहला क्वेश्चन जब सॉल्व किया था उसी समय आपको बताया था कि राजस्थान की जो आकृति है वो काइट शेप की है। किस तरह की है? काइट। विषम कोणीय चतुर्भुज, यानी कि ऑप्शन डी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के किस जिले से कर्क रेखा गुजरती है? अजमेर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा या फिर उदयपुर? तो देखिए कर्क रेखा जो है बांसवाड़ा के क्षेत्र से होकर गुजरती है, यानी कि सी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा।
राजस्थान की स्थलीय सीमा का कुल लंबाई जो है आपको बताना है। राजस्थान में कुल स्थलीय यानी कि जो लैंड बॉर्डर है उसके बारे में पूछा जा रहा है, उसकी लेंथ पूछी जा रही है आपसे। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 5920 किलोमीटर। कितना? 5920 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन डी क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने ये रहा। राजस्थान के उत्तर से दक्षिण, यानी कि उत्तर से दक्षिण नॉर्थ साउथ ये हो गया। तो आपको ये पूछा गया है कि नॉर्थ साउथ में कुल कितनी दूरी पे जो है राजस्थान का ये जो है एरिया यानी कि लेंथ आता है। तो देखिए उत्तर से दक्षिण जो होगा ये हो जाएगा 826 किलोमीटर, और पूरब से पश्चिम पूछा जाए तो आठ सौ उनहत्तर, और इधर से क्या हो जाएगा 826, यानी उत्तर से दक्षिण क्या है कम है, पूरब और पश्चिम क्या है ज़्यादा है, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा 826, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन मैंने पहले ही बता दिया था आपको, पूरब से पश्चिम की लंबाई पूछी जा रही है आपसे, तो ये मैंने क्या बताया था आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सी के साथ आपको जाना था। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। राजस्थान के कितने जिलों की सीमाएँ पाकिस्तान के सीमा को स्पर्श करती है, यानी कि राजस्थान के कितने राज्य जो जिले हैं उनकी बॉर्डर जो है पाकिस्तान के साथ टच होता है, ये आपको बताना है। तो देखिए पाकिस्तान की सीमा से स्पर्श करने वाले जो जिलों की संख्या है वह है चार, यानी कि चार ही जिले हैं जो कि पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। राजस्थान की पाकिस्तान से लगी सीमा की लंबाई कितनी है? देखिए एरिया बॉर्डर के बारे में पूछा जा रहा है, एक्चुअली एरिया बॉर्डर के बारे में नहीं, लेंथ ऑफ बॉर्डर के बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दस सौ सत्तर किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के जिले जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित हैं, देखिए इसका ट्रिक मैं बता देता हूं, जे बी जे बी, ऐसे आप याद रखोगे तो इसका आंसर बिल्कुल आसानी से, G for Ganganagar, B for Bikaner, J for Jaisalmer और बी फॉर बाड़मेर। आप जो है बीकानेर और बाड़मेर को इंटरचेंज भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, इससे आंसर नहीं बदल जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, जे बी जे बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा शहर पाकिस्तान की सीमा के निकट है? देखिए दो बातों पे ध्यान रखना है आपको, शहर के बारे में पूछा जा रहा है और पाकिस्तान के सीमा के निकट है, बीकानेर, जैसलमेर, गंगानगर या हनुमानगढ़। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जैसलमेर जो है वो शहर है जो कि राजस्थान के साथ सबसे निकट में बसा, बसा हुआ शहर है। राजस्थान का सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला कौन सा है जो सबसे ज़्यादा सीमा जो है शेयर करता है पाकिस्तान के साथ? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्री गंगानगर, यानी कि 11 का जो राइट आंसर है वो होगा श्री गंगानगर।
राजस्थान का सबसे कम अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला कौन सा है, यानी कि जो सबसे कम बॉर्डर शेयर करता है पाकिस्तान के साथ, वो हो जाएगा जोधपुर। वो क्या हो जाएगा? जोधपुर। सबसे ज़्यादा कौन था? श्रीगंगानगर। और शहर की बात की जाए तो जैसलमेर। और सबसे कम सीमा वाला जिला पूछा जाएगा तो आंसर क्या होगा? जोधपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान का वह जिला जो अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय दोनों सीमाएँ बनाता है, यानी कि भारत के अन्य राज्य के साथ भी वो सीमा बनाता है और पाकिस्तान के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है, वो कौन सा यूनिक जिला है उसका नाम आपको बताना है यहाँ पे। तो देखिए श्री गंगानगर सबसे ज़्यादा जो है सीमा पे पाकिस्तान के साथ शेयर भी करता है बॉर्डर, और इसका राइट आंसर ये भी हो जाएगा कि ये अंतर्राष्ट्रीय के साथ साथ अंतर्राज्यीय भी बॉर्डर शेयर करता है, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के कितने जिले किसी भी राज्य या देश की सीमा को नहीं छूते हैं? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऐसे सात जिले हैं जो किसी और राज्य से नहीं टच होता है। इसका देखिए रीजन क्या है। अगर मैं काइट का शेप यहाँ पे ड्रॉ कर दूं, देखिए काइट शेप मैंने ड्रॉ कर दिया, थोड़ी गड़बड़ी हो गई। देखिए यहाँ पे अंदर में ऐसे सात जिले मिलेंगे जो कि राजस्थान के ही अन्य राज्य जिलाओं से जो है वो घिरे हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय यानी कि मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या फिर गुजरात से वो बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं, उत्तर प्रदेश के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं। राजस्थान के अन्य जिला से वो चारों तरफ से घिरे हुए हैं। तो ऐसे राज्यों, ऐसे जिलों की संख्या कितनी है? सात। चलिए आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की ओर। राजस्थान की स्थलीय सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? देखिए फिर से क्वेश्चन को ध्यान से समझना है आपको। राजस्थान की स्थलीय सीमा बॉर्डर के बारे में आपसे पूछा जा रहा है जो कितने अन्य राज्यों को छूती है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाँच। पहले कौन है? एमपी। फिर से जो सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है राजस्थान, वो एमपी के साथ करता है, और सबसे कम शेयर करता है पंजाब के साथ। हरियाणा के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है ये, यूपी के साथ भी करता है और गुजरात के साथ भी करता है। तो ये पाँच राज्यों को याद रखिएगा, कभी-कभी ये पाँच में से चार ऑप्शंस या फिर एक के बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा। तो फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान की स्थलीय सीमा कुल पाँच राज्यों से जो है गुजरती है, स्पर्श करती है। डी आपका राइट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य को लगती है? तो देखिए कौन से राज्य के साथ सबसे कम सीमा राजस्थान बनाता है, मैंने आपको अभी बताया। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश के साथ, सबसे कम पंजाब के साथ, यानी कि ए आपका राइट आंसर होगा। राजस्थान की सबसे अधिक सीमा, देखिए मैंने अभी तुरंत आप लोगों को बता दिया था, इसका राइट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के साथ सबसे ज़्यादा जो है सीमा जो है शेयर करता है राजस्थान, और सबसे कम किसके साथ करता है? पंजाब के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के निम्न जिलों में कौन सा एक जिला उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से मिलता है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राजस्थान के उस जिले का नाम आपको बताना है जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के साथ जो है बॉर्डर शेयर करता है। तो देखिए इसका नाम है धौलपुर। ये क्या है? धौलपुर, जो कि दोनों राज्यों के साथ जो है सीमा शेयर करता है।
राजस्थान का सीमावर्ती राज्य कौन-कौन से हैं, यानी कि जहां पर राजस्थान बॉर्डर शेयर करता है इन राज्यों के साथ, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा या फिर सभी। तो देखिए मैंने बताया था आपको, मध्य प्रदेश है एक पहला, दूसरा है सबसे कम पंजाब, फिर कौन है यूपी, यूपी के साथ साथ कौन सा आता है, एक आता है आपका गुजरात और एक हरियाणा। तो देखिए पांच राज्य हो गए। तो देखिए यहाँ पे तीनों के नाम आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, यानी कि उपयुक्त में सभी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। संलग्न राज्यों का जिला जो प्रत्यक्ष राजस्थान को नहीं छूता है, आपको बताना है उस राज्य का, उस जिला का नाम जो कि राजस्थान को संलग्न राज्यों का जिला है जो कि राजस्थान को नहीं छूता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भुज। कई एग्जाम में पूछा जा चुका है और आने वाले एग्जाम में भी ये पूछा जाएगा। वर्तमान समय में राजस्थान में कुल, यहाँ पे सॉरी कल हो गया, ये कुल होगा, कुल कितने संभाग हैं, कुल संभागों की संख्या पूछी जा रही है आपसे। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सात। कुल सात संभाग हैं जो कि राजस्थान में पड़ते हैं। आगे बढ़े हैं, राजस्थान के निर्माण के समय उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी की बात की जा रही है, संभागों की कुल कितनी संख्या थी? तो देखिए राजस्थान के निर्माण के समय में संभागों की संख्या पाँच थी और अब जो है बढ़कर ये टोटल सात हो गई है, जिसमें कि भरतपुर और प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ सबसे न्यून अध, जो है अधिकतम है, यानी कि सबसे आधुनिक है, जो कि 2008 में एक जनवरी 2008, 26 जनवरी को जो है इसे शामिल किया गया था, 26 जनवरी 2008 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में कुल कितने जिले हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तैंतीस। और अगर पूछा जाए कि जब राजस्थान का निर्माण हुआ था उस समय जिलों की संख्या 26 थी, जो कि बढ़कर 33 हो चुकी है। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी तैंतीस। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के निर्माण के समय जिलों की संख्या पूछ ही दिया है तो आपको बता भी देना है, 26 इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जा रहा है कि सबसे छोटा जिला कौन सा है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे छोटा और बड़ा, एक्चुअली यहाँ पे थोड़ी सी क्वेश्चन में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, थोड़ा सा छूट गया है। सबसे बड़ा एक्चुअली यहाँ पे स्लैश देना छूट गया था, कोई बात नहीं। बड़ा और छोटा पूछा जा रहा है तो सबसे बड़ा जो होगा क्षेत्रफल की दृष्टि से वो हो जाएगा जैसलमेर, वो क्या हो जाएगा? जैसलमेर। और सबसे छोटा हो जाएगा धौलपुर, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़े दो जिलों के क्षेत्रफल का अंतर कितना है? मैं आप लोगों से आंसर चाहूंगा। एक तो मैंने बता दिया जैसलमेर सबसे बड़ा है, इसके बाद कौन सा जिला सबसे बड़ा है उसका नाम आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, तब मुझे पता चल जाएगा कि वीडियो आपने यहाँ तक तो कम से कम देख ही ली है। तो देखिए दोनों के क्षेत्रफल को अगर आप घटा दोगे, दो सबसे बड़े क्षेत्रफल की दृष्टि से जिले जो कि राजस्थान के हैं उनको अगर आप माइनस करोगे तो लगभग टेन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर में ये आएगा। आगे बढ़ते हैं, उत्तर दक्षिण विस्तार जिस जिले का है उसका नाम आपको बताना है। तो देखिए उत्तर दक्षिण विस्तार वाला जो जिला है वो है झुंझुनू। वो क्या है? झुंझुनू, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रतापगढ़ को राजस्थान का तैंतीसवां जिला घोषित किया गया है? प्रतापगढ़ को 2008 में कहाँ ये रहा, 2008 में इसे जो है जिला घोषित कर दिया गया था। मैंने आपको डेट भी बताया था, आगे देखिए डेट भी पूछा जाएगा आपसे। तो 26 एक 2008 यानी कि ऑप्शन बी, यानी कि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर प्रतापगढ़ को राजस्थान का नया जिला घोषित कर दिया गया था। वह कौन सा जिला है जो कि अपने पड़ोसी जिलों की अधिकतम सीमा के साथ जुड़ा हुआ है, यानी कि जो टोटल जिलों की संख्या है इसके बॉर्डर जो है उस अधिकतम जिलों से टच करता है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाली। टोटल क्या हो जाएगा? पाली। अब आपको नीचे कमेंट करके बताना है पाली कितने जिलों से जो है अपनी सीमा को शेयर करता है। राजस्थान के संलग्न जिले कौन-कौन से हैं? देखिए इसका सीधा सीधा आंसर है, आपको याद रखना है S P N. S P N अगर आप याद रख लोगे तो एस से सिरोही हो गया, पी से पाली, एन से नागौर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन भी दिख रहा होगा 34, यानी कि सिरोही ये रहा, ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के निम्नलिखित जिलों को पूरब से पश्चिम की ओर व्यवस्थित करना है। पूरब से सबसे पूरब में कौन है? तो सबसे पूरब में आपको मिलेगा बूंदी, उसके बाद अजमेर, उसके बाद नागौर और लास्ट में आपको उदयपुर मिलेगा। यानी कि हमारा क्रम क्या बना? एक दो चार तीन, और ये वन टू फोर थ्री कौन सा? ऑप्शन नंबर बी था, बी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोगों को जाना है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में। मरु त्रिकोण में कौन से जिले आते हैं? मरु त्रिकोण किसका किसका नाम पड़ता है ये आपको बताना है। तो देखिए जे जे बी याद रख लेना है, J J B, J for Jodhpur, J for Jaisalmer और बी फॉर बीकानेर, यानी कि डी आपका क्या होगा? बिल्कुल एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान राज्य की वर्तमान स्वरूप जिस तिथि से है उस तिथि का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक ग्यारह उन्नीस सौ छप्पन, एक ग्यारह उन्नीस सौ छप्पन जो है राजस्थान का वो क्या है वर्तमान स्वरूप उस तिथि से है। राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बार ये पूछा जा चुका है। तो एक ग्यारह उन्नीस सौ छप्पन को ये दिया गया था, यानी कि डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भौगोलिक दिशाओं सॉरी भौगोलिक दशाओं के आधार पर राजस्थान को कितने भागों में बांटा जा सकता है? भौगोलिक आधारों पे अगर राजस्थान को बांटना हो तो आप इसे चार अलग-अलग भागों में बांट सकते हो, यानी कि ऑप्शन सी आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान का मरुस्थलीय प्रदेश भूगर्भिक दृष्टि से किस प्राचीन भूखंड का भाग है? तो देखिए राजस्थान का भू मरुस्थलीय प्रदेश जो भूगर्भिक दृष्टि से है उसका प्राचीन भूखंड का नाम हो जाएगा तैंतीस सागर, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान का सर्वाधिक भाग क्या है? रेगिस्तान है, मैदानी क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है या पठारी क्षेत्र है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा यहाँ पे आपको रेगिस्तान देखने को मिलते हैं। राजस्थान का सबसे कम भूभाग क्या है? पहाड़ी, पठारी, मैदानी या फिर वन क्षेत्र? तो देखिए सबसे कम आपको यहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र मिलेंगे, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, पहाड़ी ए करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान में किस भौतिक प्रदेश की का जो विकास है, आई I mean mean, विस्तार है, वो सबसे ज्यादा है? पूर्वी मैदान का, पश्चिमी मरुस्थल का, घग्गर मैदान का या हाडौती का पठार? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पश्चिमी मरुस्थल, यानी कि ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। थार मरुस्थल राजस्थान के कितने भागों पर विस्तृत है? थार मरुस्थल की बात की जा रही है और इसका राइट आंसर हो जाएगा दो तिहाई। यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, हाँ है, ऑप्शन ए में ही है, दो तिहाई, दो तिहाई के साथ आपको जाना था ऑप्शन ए के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। आरावली का तारागढ़ शिखर किस जिले में है? तो देखिए आरावली औ से आपको याद रखना है अजमेर, औ से अजमेर, यानी कि ऑप्शन सी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। रन क्षेत्र बाहुल्य वाला जिला कौन सा है? बाड़मेर, अजमेर, जैसलमेर या फिर बीकानेर? तो देखिए रन क्षेत्र वाले की अगर बात की जाएगी तो जैसलमेर कहाँ है, ये रहा ऑप्शन नंबर सी, सी के साथ आपको जाना था। राजस्थान को उत्तरी पश्चिमी और दक्षिणी पूर्वी भाग में विभाजित किया जा सकता है किसके द्वारा? तो देखिए ऑप्शन इस तरह के जब भी आपको दिखते हैं तो आप सोचते हो कि इसे लगा दें और आंसर सही हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आरावली पर्वत श्रेणी जो है उत्तरी पश्चिमी और दक्षिणी पूर्वी भाग में विभाजित करता है राजस्थान को। जरगा पर्वत कहाँ है? तो जरगा पर्वत यानी कि झीलों का शहर उदयपुर को कहा जाता है। उदयपुर में आपको जरगा पर्वत मिलेगा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। मध्य आरावली श्रेणी के अंतर्गत कौन-कौन सी पहाड़ियां आती है? तो देखिए शेखावटी निम्न पहाड़ियां और मारवाड़ की पहाड़ियां यहाँ पे आएगी। बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर चट्टानी प्रदेश पूर्व में कच्छ की घाड़ी से प्रारंभ होकर, खाड़ी से प्रारंभ होकर बीकानेर के उत्तर में महान मरुभूमि तक विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो इसे जो है कहा जाएगा लघु मरुस्थल। क्या कहा जाएगा? लघु मरुस्थल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51 की ओर बढ़ते हैं। आबू खंड के अतिरिक्त आरावली श्रृंखला का उच्चतम भूभाग उदयपुर के उत्तर पश्चिम कुंभलगढ़ का गोकुंडा के बीच किस पठार के रूप में स्थित है? इस पठार का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा भोराट का पठार, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अजमेर के उत्तर पूर्व स्थित आरावली श्रृंखला में पाए जाने वाली दो वायु घाटियां का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सांभर झील के आसपास तथा अजमेर ब्यावर के बीच। इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। ऑप्शन बी आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु शिखर। और याद रखिएगा 1722 मीटर इसकी जो है हाइट है, बार बार ये एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में आरावली पर्वत श्रृंखला का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए मैं इंग्लिश में बोल देता हूँ, साउथ वेस्ट से जो है ये नॉर्थ ईस्ट की तरफ है, यानी कि दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की ओर ये होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आरावली पर्वत श्रृंखला राजस्थान राज्य में उत्तर पूरब दक्षिण पश्चिम तक फैली हुई है, मैंने अभी आपको बताया। इसकी कुल लंबाई कितनी है ये बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा छः सौ बिरानवे किलोमीटर। कितनी है, छः सौ बिरानवे, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्वी राजस्थान और हरियाणा राज्य में आरावली के किस दर्रे द्वारा मरुस्थल का विस्तार हो रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए सांभर गैप। क्या हो जाएगा राइट आंसर, सांभर गैप के द्वारा जो है मरुस्थल का विस्तार हो रहा है। आरावली पर्वतमाला दक्षिण पश्चिम में राजस्थान के किस जिले से होकर प्रारंभ होकर उत्तर पूरब में जाती है, ये बताना है आपको। तो देखिए सिरोही कहाँ है, ये रहा ऑप्शन डी। सिरोही से जो है ना ये उत्तर पश्चिम से होकर उत्तर पूरब की ओर जाती है, डी इसका राइट आंसर है। अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, शेर। राइट आंसर क्या हो जाएगा, शेर, यानी कि ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। क्वेश्चन नंबर 59 की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा समूह राजस्थान की पर्वत चोटियों का उनकी ऊंचाइयों से सही अवरोही, याद रखिएगा डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछा गया है आपसे, यानी कि सबसे पहले सबसे बड़ा और सबसे लास्ट में सबसे छोटा। याद रखिए बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शेर जरगा सज्जनगढ़ तारागढ़। इसे आप ऐसे याद कर सकते हो, शेर जागा तो सज्जन को तारे दिख गए, ऐसे आप याद कर सकते हो, यानी कि ऑप्शन क्या होगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की ओर बढ़ते हैं। राजस्थान के किस जिले में आरावली पर्वत का सबसे ऊंचा शिखर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिरोही। कहाँ पे मिलेगा आपको? सिरोही में सबसे ऊंचा जो है आपको अरावली पर्वत का शिखर मिलेगा, उसका नाम क्या है, सिरोही। चलिए आगे बढ़ते हैं, जिले का नाम सिरोही है। विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतमाला निम्नलिखित में से कौन सी है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से एक है और इसका राइट आंसर भी एक ही है, यानी कि ऑप्शन ए नीलगिरी पर्वतमाला जो है आपका वलित पर्वतमाला है, और ये तीन जो है ये नहीं होंगे। 61 इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नीलगिरी पर्वतमाला। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने ये रहा।
राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? तो देखिए राजस्थान में जो विंध्य पठार का विस्तार है वो है दक्षिण से लेकर पूरब की ओर, दक्षिण से लेकर पूरब की ओर, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान का लगभग कितने प्रतिशत भूभाग मरुस्थलों से घिरा हुआ है? परसेंटेज में आपको जवाब देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 61% जो है मरुस्थलों से घिरा हुआ है। कौन? राजस्थान। आगे बढ़ते हैं। पश्चिमी मरुस्थल राजस्थान के लगभग कितने क्षेत्र को घेरे है वह है, आपको प्रतिशत में भी इसका आंसर देना है। तो 60% से अधिक जो है राजस्थान को पश्चिमी मरुस्थल घेरे हुए है। छप्पन बेसिन, उस जिले का नाम बताना है जहां पर छप्पन बेसिन स्थित है। तो देखिए बांसवाड़ा, ये रहा ऑप्शन बी, बांसवाड़ा में आपको जो है छप्पन बेसिन देखने को मिलेगा। राजस्थान का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर गुरु शिखर है, इसकी ऊंचाई कितनी है ये बताना है आपको। मैंने पहले ही बताया था आपको 1722 किलोमीटर जो है इसकी ऊंचाई है, यानी कि ऑप्शन डी के साथ आपको जाना था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो देखिए भाखर कहा जाता है। सिरोही चोटियों को स्थानीय भाषा में भाखर कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में कौन सा भूक्षेत्र बीहड़ स्थलाकृति के लिए संपूर्ण भारत में जाना जाता है? सिर्फ राजस्थान में नहीं बल्कि पूरे भारत में जाना जाता है। इसका है राइट आंसर चंबल, नाम तो सुना ही होगा आपने, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर के बीच वाले स्थान को क्या कहा जाता है, आपको ये बताना है। तो देखिए कांठल कहा जाता है इसे, यानी कि ऑप्शन ए आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ए के साथ आपको जाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, आरावली के पश्चिम में स्थित क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आरावली के पश्चिम में स्थित क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी रेतीली भूमि, यानी कि ऑप्शन ए आपका, सॉरी ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आरावली पर्वतमाला राज्य के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल में फैली हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए 9%, ये रहा ऑप्शन डी, 9% क्षेत्र में जो है आरावली पर्वतमाला राज्य में फैली हुई है। भारत के थार मरुस्थल का कितना भाग राजस्थान में है? तो इसका राइट आंसर है 90%। आपको नीचे कमेंट करके बताना है बचा हुआ 10% जो है किस राज्य में जो है ये फैला हुआ है। राजस्थान भू क्षेत्र में आरावली पर्वत श्रेणी की कुल लंबाई कितनी है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 550 मीटर, 550 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छप्पन का मैदान कहाँ पर स्थित है? छप्पन का मैदान जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के बीच में आपको छप्पन का मैदान दिख जाएगा।
आरावली की उच्चतम चोटी का नाम क्या है? आरावली के उच्चतम चोटी का नाम है गुरु शिखर। दूसरे नंबर पर शेर है, याद रखिएगा आरावली की उच्चतम चोटी गुरु शिखर है जिसकी लंबाई 1722 मीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर की ओर। राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार उड़िया है। सबसे ऊंचा पठार का नाम क्या है? सबसे ऊंचा ऊ से याद रखना है उड़िया, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की ओर। घग्गर का मैदान कहाँ पर स्थित है? तो देखिए गंगानगर और हनुमानगढ़ जिले के बीच में आपको घग्गर का मैदान दिखेगा। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बैराट का पठार कहाँ स्थित है? सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा टाइपो एरर है। कहाँ पर स्थित है ये बताना है आपको, कहाँ पे अवस्थित है। तो देखिए ये आपको उदयपुर के उत्तर पश्चिम में कुंभलगढ़ से गोगुंदा तक मिल जाएगा, यानी कि ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पठार माउंट आबू पर्वत से 8 किलोमीटर गुरु शिखर चोटी के नीचे स्थित है? इसका नाम बताना है आपको। तो देखिए सिरोही में आपको एक्चुअली ये जो राइट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको बता दूं 79 का ये हो जाएगा उड़िया पठार, यानी कि ऑप्शन सी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 की ओर बढ़ते हैं। आरावली पर्वत की सबसे अधिक ऊंचाई किस जिले में है? तो इसका राइट आंसर सिरोही हो जाएगा। एक्चुअली मैं थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, सिरोही इसका राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की ओर। आपको बताना है कि कौन सा युग्म गलत लग गया है, कौन सा युग्म गलत लग गया है। तो देखिए सीकर में आपको जो है, सीकर में जो गुरु शिखर चोटी है ये नहीं मिलेगा। सिरोही में आपको देखिए मिल जाएगा अचलगढ़ चोटी, तारागढ़ चोटी अजमेर में मिल जाएगा, खो चोटी आपको जयपुर में मिलेगा, लेकिन सीकर में गुरु शिखर चोटी आपको नहीं मिलेगा। यही राइट आंसर है। राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल प्राचीनतम है? सबसे प्राचीनतम की बात की जा रही है तो याद रखिएगा आरावली पर्वतीय अंचल जो है सबसे प्राचीनतम है। राजस्थान का कौन सा जिला हाडौती के पठार में सम्मिलित नहीं किया जाता है? उसका आंसर आपको बताना है। तो देखिए दौसा को इसमें सम्मिलित नहीं किया जाता, ये इंक्लूडेड नहीं है। मालपुरा करौली मैदान का भाग जो है वो कहाँ पर है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बानस, बनास एक्चुअली ऑप्शन डी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 85 की ओर। कौन सा इसमें जो है सही सम्मिलित है? देखिए बिल्कुल सही आंसर क्या है आपको ये बताना है। तो देखिए भोराट का जो पठार है रघुनाथगढ़ शिखर में है, या कौन सा जो कूट है, देखिए एक्चुअली जो है इसमें से कौन सा आंसर सही है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, कौन कौन सा ऑप्शन आपके सामने करेक्ट है ये बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, यहाँ से आप लोग इसका जो आंसर है एक्चुअली मैं इसे मिसमैच कर दिया हूँ, इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। 85 आपको लिख देना है और नंबर भी आपको लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की ओर।
घग्गर का दोआब मैदान जो राजस्थान के हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर जिले में पाया जाता है, वह दो नदियों के निक्षेपण से बना है। उस दो नदियों का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, घग्गर और ब्यास नदी के द्वारा यह बनाया गया है, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के संबंध में कुछ बातें लिखी गई है और कौन सा कथन सत्य लिखा गया है ये आपको बताना है। तो देखिए अगर सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को पढ़ें, हाडौती पठार पश्चिमोत्तर में, यही आपका इनकरेक्ट है। ये क्या है, इनकरेक्ट है। दूसरा 41.50 क्षेत्र जो है बालू का, बिल्कुल सही बात है, ये भी सही है। तीसरा भी सही है और चौथा भी सही है, यानी कि टू, थ्री और फोर राइट है। और ये आपको कहाँ मिलेगा, ऑप्शन नंबर सी में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अधोलिखित में से कौन सी पहाड़ियां राजस्थान के विंध्य पर्वत श्रृंखला का विस्तार है, आपको ये बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मुकुंदरा पहाड़ियां, यानी कि ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। राजस्थान का कौन सा भौगोलिक अंचल सबसे अधिक ऊंचाई पर है, ये बताना है, सबसे अधिक ऊंचाई पर कौन स्थित है। तो देखिए हाड़ौती का पठार आपको सबसे ऊंचाई पे मिल जाएगा, option C is the right answer. Rajasthan का कौन सा भौगोलिक अंचल मालवा के पठार का विस्तार है, तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाड़ौती का पठार एक बार फिर से, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 91। 91 में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता थार के बारे में गलत बताई गई है, ये बताना है आपको। तो देखिए यहाँ पे शुष्क और अर्ध शुष्क जलवायु है, बिल्कुल सही है। रेतीली मिट्टी पाई जाती है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे बालू के स्तूप पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन सदाबहार वन कहाँ मिलेंगे, जहाँ पे बहुत अधिक वर्षा होगी, और आपको राजस्थान में अधिक वर्षा देखने को नहीं मिलती है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आरावली पर्वत के संबंध में गलत कथन को की पहचान आपको करनी है, कौन सा कथन गलत लिख दिया गया है। तो देखिए यह विश्व की प्राचीनतम पर्वतों में से एक है, बिल्कुल सही बात है ये। इसकी लंबाई 820 किलोमीटर है, देखिए बिल्कुल सही है ये भी। इसका अधिकांश विस्तार राजस्थान में है, ये भी सही है। लेकिन इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो गुरु शिखर है, ये बताना है आपको। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 92 का डी, यानी कि इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चारों ओर से पहाड़ियों से घिरे उदयपुर बेसिन को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? तो गुरुवा is the Girwa is the right answer, B के साथ आपको जाना था। क्वेश्चन नंबर 94, निम्नलिखित में से कौन सा नदी बेसिन राजस्थान के पूर्वी मैदानी प्रदेश का भाग नहीं है? तो देखिए Luni is the right answer, D के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजस्थान के अरबुड़ा पर्वत के एक गुरु शिखर का नामांकन किस ऋषि के नाम पे किया गया है? तो देखिए दत्तात्रेय, यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
जलवायु की दृष्टि से अधिकांशतः राजस्थान कहाँ स्थित है? देखिए जलवायु की दृष्टि से देखा जाए तो उपोष्ण कटिबंध में ये स्थित है, यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब तक जलवायु विभाजन के रूप में कार्य करता है। कौन सी घाटियां या पहाड़ियां यह काम करती है? तो देखिए अरावली ये काम करती है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वत की निम्न में से कौन सी स्थिति के कारण ऐसा होता है? तो देखिए श्रृंखला में, श्रृंखला में जो वनस्पति विहीन होना या सॉरी ये जो है सी इसका राइट आंसर होगा। श्रृंखला में कटाव होने के कारण यहाँ पे आपको कम वर्षा देखने को मिलती है। राजस्थान की औसत वार्षिकी वर्षा जो है वो कितनी है? तो देखिए 29.41, याद रखिएगा 29.41 सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 100 की ओर। राजस्थान के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए तो 100 का आंसर नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा, मुझे पता चल जाएगा वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें ताकि मुझे पता चल पाए वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है। और अगर आपको इस 100 क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए होगी विद आंसर की, तो छोटा सा एक अमाउंट ट्रांजैक्शन करना है 49 का, आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आपको दिख रही होगी। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो आप मुझे। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.